Namaskar dosto, स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल Healthy Life में। दोस्तों, आजकल त्योहारों का समय चल रहा है और व्रत का भी समय चल रहा है। तो आज का ये वीडियो में दोस्तों हम एक ऐसी चीज़ के बारे में चर्चा करने वाले हैं जिसको ज़्यादातर व्रत में खाया जाता है और जिसके खाने के कौन-कौन से लाभ है, क्या-क्या विशेष फ़ायदे हैं, इसके बारे में ये वीडियो में हम डिटेल से बात करने वाले हैं। दोस्तों, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं और जो दोस्तों ने ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक या कोई इस पे नया है तो कृपा करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन यानी कि घंटी के बटन को दबा के ऑल आइकन पे क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाले मेरे सभी वीडियोस की आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगी।
जो दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों, आज के ये वीडियो में हम रामदाना यानी कि राजगरा यानी कि राजगिरा के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों, व्रत के समय में राजगिरे का अलग-अलग तरीके से खाने में उपयोग किया जाता है। दोस्तों, इसका हलवा बनाया जाता है, इसका शीरा बनाया जाता है और नवरात्रि के टाइम पे इसके लड्डू भी स्पेशल बनाए जाते हैं। दोस्तों, रामदाना एक स्वस्थ और श्रेष्ठ फलाहार का विकल्प है और इससे शरीर को एनर्जी मिलती है और बहुत सारे पोषक तत्व भी मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं आज के ये वीडियो में। दोस्तों, राजगिरा एक्चुअली चौलाई नाम की एक वनस्पति का बीज है। जी हाँ दोस्तों, रामदाना एक बीज है। दोस्तों, रामदाना लाल चौलाई का बीज होता है। लाल चौलाई को साग या लाल साग भी कहा जाता है। ऐसी लाल चौलाई के बीजों को हम लोग राजगिरा या रामदाना कहते हैं। दोस्तों, लाल चौलाई साग वही सब्जी है जो पालक के मुकाबले ज़्यादा आयरन और कैल्शियम अपने पोषक तत्वों में रखती है। दोस्तों, रामदाना का नाम अगर देखा जाए तो ऐसा मानते हैं कि रामदाना का नाम भगवान राम के नाम से पड़ा है। ऐसा हो सकता है कि भगवान राम ने इस, इस चीज़ को अपने व्रत में खाया होगा, इसीलिए व्रत के फलाहार में रामदाना का यानी कि राजगिरा का विशेष महत्व है। दोस्तों, रामदाना विश्व का सबसे प्राचीन आहार है। दोस्तों, अब ये सवाल उठता है कि रामदाना कितना पौष्टिक है और दूसरे के मुकाबले इसमें क्या-क्या विशेष गुण हैं। तो दोस्तों, गेहूं से अगर इसकी तुलना की जाए तो रामदाने में गेहूं के मुकाबले ज़्यादा आयरन पाया जाता है। दोस्तों, कैल्शियम के मामले में भी रामदाना गेहूं से काफ़ी बेहतर है। इसे धान और मकाई से भी बेहतर खाना माना गया है। दोस्तों, रामदाना खाने से मछली के सेवन जितना प्रोटीन मिलता है।
यानी कि शाकाहारी लोगों के लिए दोस्तों रामदाना प्रोटीन का एक सर्वश्रेष्ठ विकल्प है, एक उच्चतम स्रोत है। ज़्यादातर शाकाहारी लोगों के पास प्रोटीन के ज़्यादा विकल्प नहीं रहते हैं, बट ये उसमें से एक उच्चतम विकल्प है। दोस्तों राजगीरे का आटा और दाना दोनों तरीके से इसको खाया जा सकता है। जब ये फूल जाए तो इसका खीर बनाने में भी उपयोग किया जाता है। दोस्तों अब सवाल ये उठता है कि हम रामदाने का इस्तेमाल क्यों करें? तो दोस्तों इसका जवाब ये है कि इसमें बहुत सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं। दोस्तों रामदाने को प्रोटीन का खजाना कहा गया है। इसके अलावा भी इसमें अन्य पोषक तत्व जैसे कि आयरन, कैल्शियम, मैंगनीज, फास्फोरस भी उपयुक्त मात्रा में पाए जाते हैं। दोस्तों और एक चीज़ है कि राजगीरा में लाइसिन नाम का एमिनो एसिड भी मौजूद होता है। दोस्तों ज़्यादातर राजगीरा को दूसरे अनाज के साथ मिक्स करके खाते हैं तो उससे शरीर में एमिनो एसिड का बैलेंस बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनता है। दोस्तों यही कारण है कि रामदाने को उपवास में लड्डू, खीर या आटे के रूप में हलवा बना के भी खाया जाता है। दोस्तों अब बताते हैं कि राजगीरा यानी कि रामदाना खाने से शरीर में क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। दोस्तों राजगीरा यानी कि रामदाना में विटामिन सी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। दोस्तों राजगीरा में दूध के मुकाबले 10 गुना ज़्यादा कैल्शियम पाया जाता है, जिसके कारण आपको हड्डियों की कभी भी कोई तकलीफ नहीं होगी। दोस्तों ये प्रोटीन का भी एक बहुत बहुत ही बढ़िया स्रोत है और इसीलिए व्रत में इसको खाने के कारण आपकी भूख शांत हो जाती है और ज़्यादा समय तक आपको भूख नहीं लगती। यही कारण है कि व्रत में रामदाने का लड्डू, उसका हलवा या उसके खीर बना के खाया जाता है। इसके अलावा दोस्तों जो लोगों को ग्लूटेन से एलर्जी है वो लोग भी रामदाना को अपने आहार में शामिल कर सकते हैं। दोस्तों क्योंकि रामदाना जो है वो ग्लूटेन फ्री है। ग्लूटेन एक ऐसा तत्व है जो गेहूं जैसे अन्य अनाजों में पाया जाता है। दोस्तों जे जो लोगों को ग्लूटेन की एनर्जी है वो ग्लूटेन वाले आहार को पचा नहीं पाते और ऐसे में वो लोगों के लिए राजगिरा यानी कि रामदाना एक वरदान से कम नहीं है। इसके अलावा दोस्तों ये माइग्रेन से भी आराम दिलाता है। इसको गेहूँ इसको गेहूँ से भी बढ़िया माना जाता है और ये राजगिरा कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है। तो दोस्तों आशा रखता हूँ कि आज का ये वीडियो देखने के बाद आपको पहले कभी नहीं सुनी हुई रामदाना यानी कि राजगिरा की इन्फॉर्मेशन मिली होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है दोस्तों तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों और परिवारजनों में इसे अवश्य शेयर कीजिए। यदि आप अन्य कोई विषय के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में लिखिएगा, मैं वो सब्जेक्ट के ऊपर डेफिनेटली वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। Thank you.